नमस्ते। तो जैसे ही इस टॉपिक का हेडिंग देख ली होगी कि ये पॉडकास्टिंग के बारे में है, और आज जो मैं ये अभी जो एक कहानी बताने जा रही हूँ, ये अभी लास्ट वीक ही आ, इस पॉडकास्टर ने हमको कांटेक्ट किया है और मुझसे रिक्वेस्ट की है कि गुरु दीदी मेरे कहने पे आप मेरा नाम चाहे रिकंस्ट्रक्ट कर लीजिए या मुझे पॉडकास्टर बोल लीजिए, लेकिन ये प्रॉब्लम जो मैं फेस कर रहा हूँ अपनी एक गलती की वजह से, because मुझे कोई गाइड करने वाला नहीं था। बहुत से तांत्रिक बेस्ड लोग आए मेरे पॉडकास्टिंग यूनिट में, बहुत से क्वेश्चंस हमने उनसे पूछे, बहुत से क्वेश्चंस उन्होंने जवाब भी हमें दिए, पॉडकास्ट बहुत हिट हुआ, सब कुछ हुआ, एंड um, आज की डेट में he is doing extremely well also. But जो प्रॉब्लम में वो खुद फंस गया है, जिस वजह से उसने हमको कांटेक्ट किया है, वो जो है ये मैसेज वो देना चाहता है इस चैनल के माध्यम से। अब ऑफ कोर्स अब कुछ लोग बोलेंगे कि why can't he go in his podcasting channel and talk about this? नहीं, क्योंकि वो उसके पर्सनल लाइफ के बारे में है। एंड you know हाँ, उसने अपनी पर्सनल लाइफ के बारे में पहले बात की है, but this thing becomes very very crucial. Okay, मतलब घर वालों को भी नहीं पता है अभी, for that matter. And no celebrity कोई भी हो, इवन जो नॉर्मल नॉन सेलिब्रिटीज़ भी हैं हमारे क्लाइंट्स, उनके पास भी कॉन्फिडेंशियल क्लॉज है MAHAKALivedichealingshelter के उसमें कि कहीं उनके नाम बाहर नहीं जाएंगे, कहीं उनकी इंफॉर्मेशन बाहर नहीं जाएंगे। तो सेलिब्रिटीज़ जो आते हैं उनका तो ऑफकोर्स और ही क्राइटेरियाज स्ट्रिक्टली फॉलो करने पड़ते हैं। And he has a very good name in the podcasting world. तो इस वजह से ये जो कहानी है ये अभी पिछले हफ्ते की ही है, अभी उसकी केस स्टडी हुई है, रिजल्ट्स निकले हैं, अब क्योर जो है वो शुरू होगा। तो आ, मैंने प्रॉमिस किया था कि मैं इस चैनल में ज़रूर बताऊंगी, चाहे कि इस चैनल में व्यूज़ बहुत कम आते हैं क्योंकि ना हमने कोई मोनेटाइजेशन कर रखी है, ना हमने कोई एड्स दी हैं आज तक, दस साल से ऊपर हो गया है। अपने आप लोग यहाँ पहुँचते हैं माँ की कृपा से, जिनको ठीक होना होता है या जिनका कोई कनेक्शन होता है वही यहाँ पहुँचते हैं। अदरवाइज़ आजकल तो सब एस ई ओज़ करा के गूगल पे यंगस्टर्स भी आ गए हैं और you know instant astrology सीखने वाले भी आ गए हैं। और पॉडकास्टिंग तो आजकल ऐसा हो गया है कि मतलब हर कोई ही पॉडकास्टिंग चैनल्स में जाके इंटरव्यूज़ हो रहे हैं, मार्केटिंग्स हो रही हैं, पीआर स्किल्स हो रही हैं, सब पता ही है डिजिटल वर्ल्ड के लोगों को। हम ऐसे किसी भी चीज़ में नहीं है, ना ज़रूरत पड़ रही है, touch wood for that matter. अब कहानी ये है कि इस इंसान ने अपना पॉडकास्टिंग करियर जो है, जो अपलिफ्ट हुआ है, वो ओकल्ट साइंस के जितने भी या तांत्रिक तंत्र से रिलेटेड जो डार्क एनर्जीज के, demonic energy, dark energy, negative चीज़ों के बारे में पॉडकास्ट करे हैं, बहुत करे हैं, बहुत सारे गेस्ट आए हैं, उन्होंने बातें की हैं, बहुत डिटेल में बातें की हैं। और इस इंसान के साथ क्या होने लगा कि एक साल तक कुछ नहीं हुआ, बहुत हिट गया पॉडकास्टिंग चैनल, बहुत अवार्ड्स भी जीते एंड बहुत पैसा कमाया, बहुत सक्सेस है। He has a extremely top notch name in the podcasting industry. But अभी क्या हुआ है कि ही जो केस स्टडी जब की गई और जब अम, ये खुद भी जो उसको महसूस होने लगा, वो how he reach to us, उसने मुझे ये बताया कि गुरु दीदी, फर्स्ट ऑफ ऑल मुझे लगा कि मैं इतना नॉन स्टॉप काम करता हूँ, इतनी नॉन स्टॉप शूटिंग्स हैं मेरी टीम के साथ, मेरी गेस्ट के साथ, कि मैं I think maybe I am hallucinating, मतलब मैं इल्यूजन ऐसा है नहीं, मैं इतना थक गया हूँ कि मेरा दिमाग में ऐसी पिक्चर्स बन रही हैं, ऐसे डायग्राम्स बन रहे हैं जो मैं देख रहा हूँ डिजिटली, माइंड में, मैंने ऐसे डिजिटली। बट धीरे धीरे जब उसके दिमाग में, आईज के सामने जो डायग्राम्स हैं वो एक तरीके से लाइव बात करते करते भी ग्लिम्सेस आने लगे, बात बात करते करते भी, not in dreams, in reality, he sitting and talking to me and he saying कि ग्लिम्सेस आने लगे। सो that means what, कि मुझे विश्वास होने लगा कि नहीं, मैं अवेक हूँ, मैं अलाइंड हूँ अपनी एनर्जीज के साथ और मैं होश में ये सब देख रहा हूँ। Okay, and what he started seeing was उसका एक एपिसोड, एक पर्टिकुलर एपिसोड जो उसने पॉडकास्टिंग का किया था और जो डिस्क्रिप्शन, जो बातचीत, जो गेस्ट जो बोल रहा था उस पर्टिकुलर टॉपिक के बारे में, वो सारी चीज़ें उसे सामने बार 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 दिखने लगी। जिस एंटिटी के बारे में बात हो रही थी, जिस डिमोनिक एंटिटी के बारे में बात हो रही थी, उसके ग्लिम्सेस उसको आने लगे, एज if वो एंटिटीज़ को कांटेक्ट करना चाह रही है, वो वो इसके साथ एक कनेक्शन बनाना चाह रही है, एक लिंक बनाना चाह रही है। ऑलराइट, और ये धीरे धीरे इंक्रीज होने लगा, यहाँ तक कि उसको फिर लगने लगा जब वो शूट से बाहर जाता था, अकेले में जाता था, अपनी पर्सनल लाइफ में जाता था। पर्सनल लाइफ से मेरा मतलब गर्लफ्रेंड नहीं है, पर्सनल लाइफ से मेरा मतलब है जब वो अकेले में बैठता था, घर कम स्टूडियो, स्टूडियो कम घर, जो भी कह लो, that he is not alone. वो मेडिटेशन कर रहा है तो भी मेडिटेशन तो हो रही है, लेकिन साथ में उसको ऐसा भी लग रहा है कि मेडिटेशन में साथ में भी कोई बैठा है, जबकि वो डिवाइन मंत्रास की मेडिटेशन कर रहा है।
But something is sitting with him which is not very good. कुछ लोग बोलेंगे अब अगर वो भगवान की मेडिटेशन कर रहा है तो नेगेटिव एनर्जी कैसे? प्लीज़, जब जिस बारे में नॉलेज ना हो उस बारे में ज़्यादा नहीं बोलना चाहिए, ये मैं हमेशा बोलती हूँ। जब आप मांत्रिक मंत्र पढ़ रहे होते हो, आप बोल नहीं रहे हो, आपकी एनर्जी ठीक है एनहांस हो रही है, बट एक साधक जब बैठता है मंत्र पढ़ने में और गुरु दीक्षा से मंत्र पढ़ा जाता है तो उसका अफेक्ट और उसका ऑरा अलग होता है, उसकी प्रोटेक्शंस अलग होती हैं। ऑलराइट। और जब नॉर्मली आप किसी कहीं देख के पॉडकास्टिंग के थ्रू या आपके गेस्ट आए उनके सजेशन में, या इवन तांत्रिक गेस्ट आए हैं उसके शो, शोज पे, एंड I asked him कि, अ, ने उनको कांटेक्ट नहीं करा, तो बोला किया लेकिन, अ, कुछ हो नहीं पा रहा है। ये तो बता दिया कि हाँ ये चीज़ हमें कुछ हो नहीं पा रहा है, उपाय करे बट कुछ हो नहीं पा रहा है। अब ये किस्मत है कि वो हम तक पहुंचा, ये उसके खुद के भी कुछ पास कर्माज हैं जो हम तक पहुंचा। और, अ, मैंने उसको यही बात करी कि इस चैनल तक वही इंसान पहुंचता है ना, व्यूज़ हैं इस चैनल में ज़्यादा ना कुछ है, लेकिन बस माँ का आशीर्वाद है इस चैनल पे, maa kali का आशीर्वाद है इस चैनल पे। कम व्यूज़ होते हुए भी हमें कभी एड्स की ज़रूरत नहीं पड़ी, कभी कमर्शलाइजेशन की ज़रूरत नहीं पड़ी, कभी एसईओ की ज़रूरत नहीं पड़ी। और अगर यहाँ तक पहुँचे हैं कोई, जितने भी पहुँचे हैं तो वही पहुँचे हैं जिनका कुछ अधूरी चीज़ बाकी है जो पूरी होनी है यहाँ पे आके, चाहे वो रिमूवल्स हों चाहे वो कुछ भी हो, ये सच है। अब वो अलग बात है कि लोग यहाँ पे आके यहाँ से चीज़ें गेन कर पाते हैं पॉजिटिविटी से, या यहाँ का नुकसान करने में खुद डूब जाते हैं। That's a different aspect, उसके बारे में कभी और बात करूँगी। अभी के लिए so then he told me कि गुरु दीदी मुझे ऐसा लगता है कि अब ऐसा हो गया कि इवन अगर मैं वॉशरूम में भी जा रहा हूँ, मैं नहा भी रहा हूँ, या मैं इवन, अ, सुबह के वक्त भी अब ऐसा, ऐसा होने लगा है कि I never feel कि मैं अकेला हूँ। और वो चीज़ मुझे लग रहा है कि अब मुझ पे अटैक मोड पे आने वाली है। मुझे अब ऐसा लग रहा है कि ये चीज़ मुझे कभी भी कहीं भी ख़त्म कर सकती है, क्योंकि वो मुझसे एक कॉन्फर्मेशन मांग रही है कि हम तुझको और पैसा देंगे और फेम देंगे, लेकिन तुझे हमारी ये एक या दो बात माननी पड़ेगी।
वो बात क्या है वो ऑफकोर्स मैं डिस्क्लोज नहीं कर सकती, बट एक तरीके से डील करना, एक तरह से कॉन्ट्रैक्ट बनाना। ये इल्यूमिनाटी नहीं है, ऐसा ना सोचे कि मैं इल्यूमिनाटी की कहानी सुना रही हूँ, नहीं, ये कुछ और है। डार्क एनर्जीज के डेप्थ में जाओगे तो बहुत कुछ ऐसा पाओगे जो एक्सप्लेन करना मुश्किल है, बताना मुश्किल है, लेकिन वो है। और मैं तभी कहती हूँ इन चीज़ों को चैलेंज मत करो, इन चीज़ों से कभी भी ये मत सोचो कि इनके बारे में तुम जितना बात करोगे, जितना तुम इनके बारे में इवन प्रमोशंस करोगे, जितना इनके बारे में इंफॉर्मेशन भी दोगे ना, तुम एक्टिवेट कर रहे हो इन चीज़ों को। You never know उसमें से कौन सी एंटिटी की या कौन सी सुपरनैचुरल एलिमेंट की तुम्हारे साथ फ्रीक्वेंसीज मैच कर जाएं, तुम्हारे हॉरोस्कोप्स के साथ, तुम्हारे पास्ट कार्मिक अकाउंट्स के साथ क्या वाइब्रेशंस मैच कर जाएं, you never know. तो अगर साधक नहीं हो, अगर तंत्र के फील्ड में सीखने के माध्यम में नहीं हो, तो इन सब चीज़ों से दूर रहो ना, इनके बारे में ज़्यादा पढ़ो, the story of डेड्स या सुपरनैचुरल एलिमेंट ना मत करो, ना कोई पॉडकास्टिंग इतनी डेप्थ में करो, because you never know. तुम जितनी बार पॉडकास्टिंग में इनका नाम ले रहे हो, डिटेल में जा रहे हो, गेस्ट से पूछ रहे हो, गेस्ट बता रहा है, क्या side effects you don't know. Protection तुम्हारे पास है नहीं, स्पिरिचुअल प्रोटेक्शन, ठीक है, या तो प्रोटेक्शन लो और किसी सिद्ध गुरु से लो, डिवाइन गुरु से लो, जिनके ऊपर माता का या किस किन्हीं डेटी का हाथ हो, वो लो। That's very important. Okay, तो ये मैंने पॉडकास्ट का जो चैनल का इंफॉर्मेशन है वो इसलिए ही देने को बोला है क्योंकि पहले तो मैंने प्रॉमिस किया था from with the podcaster that yes I will talk about it. शायद मैं उसके पॉडकास्टिंग चैनल में दिख भी जाऊँ बहुत जल्दी। You never know that we are yet to decide, yet to decide. That's not the point. The point is this that जब उसके साथ ये हो गया एंड he told me कि दीदी ये आप ज़रूर इन्फॉर्मेशन दीजिए फॉर द यंग पॉडकास्टर्स जो शुरू कर रहे हैं कि ये इतने डेप्थ में जाके बिना प्रोटेक्शन के या बिना गाइडेंस के कुछ भी बोलना, या मैंने कहा तुम्हारे पास प्रोटेक्शन हो भी, I would recommend कि ज़्यादा डेप्थ में इन टॉपिक्स को मतलब, और बहुत सारे टॉपिक्स हैं, भगवान के बारे में बात करो, हमारे हिस्ट्री के बारे में बात करो, वेदास के बारे में बात करो, बट सुपरनैचुरल साइंस का इतना डेप्थ, उनके नाम लेके बोलना, डिटेल्स बोलना, ये सेफ नहीं है।
ये सेफ नहीं है। कभी गौरव तिवारी के बारे में मैं बात करूंगी। He was a friend, a known one, not a very good friend but a known one from the same field. And uh, मेरी गौरव से बात भी हुई है when he was doing भूत आया का सीरियल। इसके बारे में मैं एक और एपिसोड बताऊंगी, बट uh, मैंने उसको वार्न किया था कि मुझे ठीक नहीं लग रहा है Gaurav, and I think you should take the protection now. बिना प्रोटेक्शन के ऐसे जाना, पैरानॉर्मल इन्वेस्टिगेशंस करना, अब मुझे ऐसा लग रहा है ऑरा अफेक्ट हो रहा है। बट then uh, उसने लाइटली लिया इस बात को, because uh, हमारी कोई बहुत सीरियस कॉन्वर्सेशन इस बारे में नहीं हुई थी। It was a very small chat on Messenger we had on Facebook, and यही बात थी। एंड the result हम सबको पता है कि गौरव की डेथ हो गई बहुत ही मिस्टीरियस वे में, और वो हम सबको जो ओकल्ट से हैं सबको पता है कि कोई एंटिटी से ही डेथ हुई है, सुपरनैचुरल डेथ ही हुई है। ओके, तो इन चीज़ों को बहुत सीरियसली लें। जितने भी बच्चे अभी देख रहे हैं जो पॉडकास्टिंग यूनिट से हैं, यंगस्टर्स, भाई या तो प्रोटेक्शन लेके इस चीज़ को करो और इन चीज़ों के डेप्थ में ज़्यादा मत जाओ, दूर रहो इन चीज़ों से, तुम्हारी लाइफ अपसाइड डाउन हो सकती है। बहुत कुछ है बात करने के लिए पॉडकास्टिंग में, बहुत कुछ है करने के लिए टॉपिक्स में। मैं ये नहीं कह रही इन टॉपिक्स पर बात मत करो, मेंशन करो, बट इतने डिटेल में कैसे होता है, क्या होता है, you know, ये सब जो है तुम उनको सुना रहे हो उनकी कहानी, तुम तो उनको और एक्टिवेट कर रहे हो और हैप्पी कर रहे हो कि ओ वाओ, कलयुग में कितने लोग हमारे बारे में बात कर रहे हैं। तुम तो उनकी एनर्जी बढ़ा रहे हो, उनको फीडिंग दे रहे हो, तो क्यों नहीं वो एक्टिवेट होंगे, क्यों नहीं वो तुम्हारी तरफ आने की अट्रैक्शन में पुल होके आएंगे? अगर तुम्हारी चीज़ें मैच कर गई वहाँ तो आएंगे। Avoid it. Okay, of course अब, uh, हम हीलिंग शुरू करेंगे of this podcaster, and that's about it. यही था वीडियो। इसको सी-, अब कमेंट सेक्शन में टीम से मत पूछना शुरू करना, for heaven sake, is it that podcaster, is it, is it, is it him, is it और is it someone else? नाम हम नहीं बताने वाले हैं, ना किसी क्लाइंट का बताया है आज तक, ना सेलिब्रिटी का बताया है, ना इस पॉडकास्टर का बताएंगे। अपने आप हिंट में सोचते रहना, ज़रूरत भी नहीं है वैसे सोचने की। ये मैसेज जो देना था वो बहुत क्लियर देना था, वो दे दिया है। ओके, इस वीडियो को बहुत सीरियसली लेना, चाहे कितने भी कम व्यूज़ आए एज यूजुअल, उससे हमें मतलब नहीं है। हमने जो अपना काम करना है इन्फॉर्मेशन पहुंचाने का, वो जितने लोग तक भी पहुंचना है माँ पहुंचा रही हैं, उससे ज़्यादा बियॉन्ड हम सोचते नहीं हैं, ना कभी सोचा है ना आगे सोचेंगे। ओके, अपना काम करना है, that is it. Alright, बस इतना ही। नेक्स्ट वीक मैं एक और नया टॉपिक लेके आऊँगी, तब तक के लिए गुड बाय। जय maa kali, जय माँ कामाख्या, जय कृष्ण काली माँ।